सब्सक्राइब कर ये टेक्निकल एक्सपर्ट राहूल चैनल को बैल आइकोन को आल पे दबाईए लेटस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होग कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स आज की वीडियो में एक इंपोर्टन टॉपिक के यूपर बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने वाट्सप एप्लिकेशन में दो वाट्सप एकाउंट को एड़ कर रखा है या तो अगर आप किसी एक एकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं अगर आपको उसका यूज नहीं है या आप गलती से दो एकाउंट क्रियेट कर लिया है तो किसी एक एकाउंट को अगर डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप अपने एकाउंट को आसाने से डिलीट कर सकते हैं लेकिन अगर आपने अगर आपको यह नहीं पता है कि कैसे दो account create करना है एक ही WhatsApp में तो इसके उपर और एक वीडियो जो है चैनल पर है आपको इसका आई बेटर में लिंक मिल जाएगा और वीडियो के यहां पर आपको switch account का option मिल जाएगा यह मेरा पहला account है और जो मैं switch करूंगा तो मैं अपने दूसरे account पर आ जाऊंगा तो जो भी आपको account जो है यहां पर delete करना है उस account पर आपको आ जाना है तो मैं आपको switch account पर करूँगा और मैं अपने दूसरे एकाउंट यान कि second account पर आ जाओंगा तो इस त्रीके से आपको जो भी एकाउंट जो है यहापे delete करना है उसको switch करने के बाद guys यहापे एकाउंट को मुझी को delete करना है delete करने करे guys फिर से आपको यहापे three lines यान की three dots पर click करना है और यहाँ पर आपको जो है, देख सकते हैं, setting का option देखने को मिल जाएगा इसidad करने के बाद, यहाँ पर आपको जो है, account का option देखने को मिल जाएगा, आपको account के option पर click करना है, तो जो guys simple सा process है, जो पहले आप जो डिलेट करते थे वही सेम प्रोसस्स फॉलो करना है आपको यहापको इस पर क्लिक करना है देन गाइज यहापको जो यह नंबर को एंटर करना है जिस नंबर से आपका एकाउट यह बना हुआ है country select करने के बाद जो है यहाँ पर country code और number एंटर कर लेंगे जिस number को आपको delete करना है यहाँ पर आपको delete account पर click करना है आपको इस तरीका interface मिल जाएगा यहाँ पर आपको select करना है कि क्यों आप अपना account यहाँ पर delete करना चाहते हैं यहाँ पर अगर आपको question देना है तो यहाँ पर option पर यहाँ पर type कर सकते हैं यहाँ पर इतना कुछ Enter करने बाद आपको delete account fellick करना जो आपको मिल जाएगा delete account बाद यहाँ पर आपको पिर एक बार confirmation देना है कि आप यहाँ पर account has been deleted, तो मेरा यहाँ पर जो second account यहाँ पर delete हो चुका है, तो गाज इस तरीके से आप भी अपने WhatsApp account में जगर आपने दो account create किया है, तो किसी भी एक account को आसाने से delete कर सकते हैं, या फिर आपका single account है, आप उसको भी delete करना चाते हैं, तो same process आपको यही फॉलो करना है, तो आप अपने account को यहाँ पर आसाने से delete कर पाएंगे, उमिद करता हूं guys, आपको समझ में आगा यह process, अग तक लेजा हैं